Hey guys, welcome back to my channel and बात करेंगे, हम टारगेट कर रहे हैं haryana बीएड को paper two first year Lakshmi publication से मैं कवर कराती हूँ आपके सारे टॉपिक्स। तो आज का जो टॉपिक है वो क्या है, Medival टाइम पीरियड को हमने डिस्कस कर लिया था इससे पहले की वीडियो में शॉर्ट में, और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Medival टाइम पीरियड की क्या इनइक्वालिटी थी, कि कौन-कौन सी कमियां थी, कौन-कौन से लैकनेस थी किस टाइम पे Medival Education सिस्टम में। और इस टाइम पे क्या था कि जो मुस्लिम्स थे वो आ चुके थे इंडिया में। तो Education in Medival India is a great approach of Indian education. Education of Medival time period is India stand for the education during the Muslim time period. Muslim और एजुकेशन, इस्लामिक एजुकेशन, क्योंकि जब मुस्लिम्स ने ओवररूल किया इंडिया पे, ठीक है, तो उस टाइम पे जो एजुकेशन सिस्टम था उसकी बात करेंगे। देखिए, मेरी किसी भी वीडियो का मोटो ये नहीं है कि मैं किसी पर्टिकुलर कास्ट या किसी रिलीजन के ऊपर क्रिटिक कर रही हूँ। मैं आपको वो टाइम पीरियड पढ़ा रही हूँ जो कि आपकी बुक में है, आपके सिलेबस में है, क्योंकि जब हमारे देश में बाहर से मुस्लिम, दूसरे देशों से मुस्लिम कम्युनिटी आई और उन्होंने भारत में राज किया, शासन किया, तो उस टाइम पे उन्होंने क्या एजुकेशन सिस्टम लाया। तो मेरा मेनली जो टॉपिक है वो यही है। The Muslim attack to great importance on education. इन्होंने एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा अटैक किया, क्योंकि कोई भी, अ, जब अटैक करता है, कोई भी रूलर होता है, तो वो क्या चाहता है कि उनकी लैंग्वेज को, उनकी संस्कृति को, उनकी चीज़ों को बढ़ाया जाए, तो वही इन्होंने किया। They considered education in the greatest of gift. Education is better than the purpose of money. इन्होंने, अ, क्या किया कि जो एजुकेशन है वो ज़रूरी है किसके लिए, मनी को पोजेशन करने के लिए। और ये सच भी है। देखो, अगर आपके पास एजुकेशन है, आप पढ़े लिखे हैं, आप कोई भी काम करके क्या कमा सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जो पढ़ा लिखा नहीं है वो पैसे नहीं कमा सकता, आपको बहुत अच्छे से पता है। बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे हैं जो टेंथ ट्वेल्थ पास होते हैं लेकिन बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो ये एक मोटिव है कि हम लोग क्यों पढ़ाते हैं, ताकि मेंटल डेवलपमेंट हो किसी भी इंसान का और वो सोसाइटी में अच्छे से एग्जिस्ट करे। It is written in the holy Quran, की पवित्र कुरान में लिखा गया है, it is better to educate one's child than to give gold in charity. कि किसी एक बच्चे को पढ़ाना, अ, ज़्यादा अच्छा है इससे कि आप किसी को चैरिटी में एक सोना दें। मतलब किसी को सोना देने से बेहतर है कि आप उस बच्चे को शिक्षा दें। ये कहाँ लिखा है, कुरान में लिखा है। Imparting education was the noble deed according to Muslim knowledge, was considered to be the best friend of a man. वो मानते थे कि जो नॉलेज है वो बेस्ट फ्रेंड होती है मैन की। Knowledge should be sought and cradle to grave, कि शुरुआत से मिलती है जब इंसान, कर्डल मतलब होता है जब आप यू नो घुटने के बल चलते हैं तब से शुरू होती है ये education. And grave, grave means होता है जो कब्र होती है वहाँ तक चलता है। देखिए, आपने कोई चीज़ सीख ली, आपको कुछ बात समझ में आ गई, आपको एजुकेशन सिस्टम कुछ समझ में आया, आप उसको लाइफ में डेथ टाइम तक तो नहीं भूलते हैं, आप कुछ चीज़ें भूल जाते हैं, आप कहेंगे कि हाँ हम तो आंसर याद करते हैं लेकिन भूल जाते हैं।
देखिए, हमारे माइंड में क्या होता है, मेमोरी सेल्स होता है। आपको पता है डेली बहुत सारे सेल्स डेड होते हैं और हमारे माइंड का एक फंक्शन है कि भूल जाना, क्योंकि अगर माइंड सारी चीज़ों को याद रखेगा ना तो आप, आप जी ही नहीं पाएंगे। इसलिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं हम उनको बार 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 रिवाइज़ करते हैं, बार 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 रिवाइज़ करते हैं, इसलिए वो चीज़ें हमें याद रहती हैं। अब बात करेंगे कि कौन-कौन सी इनइक्वालिटी है मिडवल, अ, जो टाइम पीरियड है इसकी। Too much emphasis on materialism, materialism पे बहुत ज़्यादा फोकस किया था। Religious education was a part curriculum, more attention was given to material aspect of life. Material aspect of life मतलब मटीरियल हर एक चीज़, जैसे घर है, रहना सहना, ये सब, इन सब चीज़ों पे फोकस किया था। नेक्स्ट पॉइंट है नेग्लेक्ट ऑफ विमेन Education. देखिए जो ब्राह्मणिक Education थी वहाँ पे भी विमेन Education को नेग्लेक्ट किया। वैदिक टाइम पीरियड पे विमेन Education थी, लेकिन ब्राह्मणिक Education पे, अ, अ, टाइम पीरियड पे विमेन Education नहीं थी। अब यहाँ पे जो Medival टाइम पीरियड है यहाँ पे भी नेग्लेक्ट किया गया विमेन को। Education of women was almost neglected और पूरी तरीके से इनको नेग्लेक्ट किया गया, पढ़ाई होती ही नहीं थी। Ladies belonging to the royal family besides since a sense of insecurity prevailed every day, no proper attention was paid on education of girls. सिर्फ जो रॉयल फैमिलीज थी उन्हीं के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस बनाए गए थे Education को लेकर। Royal family in the sense राजा रानियों के जो है ना शहंशाह और बादशाह और बेगमों की जो कुछ बड़ बच्चियाँ होती थी, बेटियाँ होती थी, सिर्फ उनके लिए कुछ सिस्टम्स बनाए गए थे। कोई भी अटेंशन नहीं दिया जाता था लड़कियों की Education पे। Only few girls learn mere reading writing in local mosque, मतलब मस्जिदों में कुछ लड़कियाँ सीख लेती थी लड़कों के साथ पढ़ना लिखना, बस इतना ही। थर्ड पॉइंट है कॉर्पोरल पनिशमेंट। पनिशमेंट के बहुत सारे मेथड्स है। Developed hatred among the student of the teacher. Education will be burdensome and uninteresting. अब देखो अगर पनिशमेंट दी जाएगी तो, अ, जो सिस्टम है वो डेफिनेटली इंटरेस्टिंग तो बिल्कुल नहीं रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट है no scope for self study. Self study का कोई भी स्कोप नहीं था। फिफ्थ पॉइंट है lack of high ideals. High ideals की कमी थी। Due to the lack of high ideals of education students indulge in luxury comfort instead of studying. देखो जब किसी के आइडियल्स ही नहीं हैं, कुछ है ही नहीं, तो लोग क्या करेंगे, वो लग्जरी और कंफर्ट में पड़े रहेंगे। आज का बच्चा क्या है, देखता है कि देखो कितने बड़े-बड़े टीचर्स हैं, जैसे कि खान सर हो गए या फिर दिव्य कीर्ति सर हो गए जो कि I S के लिए पढ़ाते हैं, नीतू मैम हो गई जो कि इंग्लिश के लिए पढ़ाती है। तो ये जो टीचर्स हैं, आप सोचिए ये खुद उत्कर्ष क्लासेस होती हैं, अगर आपको जी के जी एस पढ़ना हो तो उत्कर्ष क्लासेस बहुत अच्छे पढ़ाते हैं। ये मैं किसी का पेड प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, ना ही मैं कोई प्रमोशन कर रही हूँ, मैं बस आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि आज की डेट में जो बेस्ट टीचर्स हैं उनकी बात करते हैं। तो जब आइडियल्स ही नहीं होंगे, किसी को अब्दुल कलाम की तरह बनना है, किसी को भगत सिंह की तरह बनना है, किसी को महात्मा गांधी की तरह बनना है, किसी को, अ, you know PM Narendra Modi की तरह बनना है, किसी को अपने टीचर की तरह बनना है, किसी को अपने प्रोफेसर की तरह बनना है, किसी को डॉक्टर बनना है, तो ये मतलब क्या एक आइडियल सेट कर लिए गए हैं।
Without ideal any anyone can't study. जब तक आपका कोई एक एम ना हो, कोई मुद्दा ना हो, कोई आपकी लाइफ का हीरो ना हो, या एक, तो हीरो इन द सेंस ये जो टीवी में मूवीज़ में आते हैं इनकी बात नहीं हो रही है, जिनको आप कॉपी करना चाहते हैं, जिनकी तरह आप बनना चाहते हैं, तो इस सब चीज़ों की लाइकनेस थी। No emphasize on integral development, integral development पे कोई भी फोकस नहीं किया जाता था। लैक ऑफ मास Education, अब मास Education तो थी ही, क्योंकि, अ, जब गर्ल्स की यूनिवर्सिटी को, सॉरी गर्ल्स को Education से दूर रखा गया, जितने भी Education थी वो दरअसल अर्बन में होती थी, मेन कॉलोनीज़ ऑफ मुस्लिम, और जो मेन कॉलोनीज़ थी वहीं पे ज़्यादा होता था, और जो मोहम्मद साहब होते थे वो आते थे और पढ़ाते थे। एट पॉइंट है short life of madrasas and maktabs. इनकी लाइफ बहुत शॉर्ट थी। मदरसा और मकतब has a very short life, would generally collapse during the scarcity of fund, क्योंकि जब फंड ही नहीं रहेगा तो चीज़ें चल कैसे पाएंगी, और जब फंड नहीं होता था तो इन दोनों चीज़ों को कोलैप्स कर दिया जाता था। और the withdrawal of patronage only to serve as the dwelling place of birds and wild animals, political instability undetermine their economic strength. Last point है इसका ninth point, domination of Persian and Arabic. Persian और अरबिक, अरबिक जो लैंग्वेज थी उनका बहुत डोमिनेशन था इनके Education सिस्टम पे। Persian bring the, uh, state change were compulsory to be studied, क्योंकि इसको कंपलसरी कर दिया गया था। Even the Hindu acquired knowledge of Persian with a view of obtaining state service, कि अगर स्टेट में कोई काम करना है, राज्य में कोई काम करना है, तो अगर वो हिंदू कम्युनिटी से भी बिलोंग करता है then he और she also be you know, uh, know the knowledge of Persian. जैसे आज की डेट में अगर हम बात करें तो बेशक हम फ्री हैं, लेकिन फिर भी अगर आप किसी फील्ड में काम करना चाहते हैं, अगर वो गवर्नमेंट ऑफिस नहीं है, प्राइवेट सेक्टर है, तो आपको इंग्लिश लैंग्वेज का आना is very mandatory. Akbar did make attempts to popularise and spread Hindi. Akbar एक ऐसा शासक था जिसने हिंदी को स्प्रेड किया, but they proved futile in the end it was Urdu that emerge, और बाद में वो उर्दू में मर्ज हो गई, हिंदी भी उर्दू में मर्ज हो गई। तो ये सब, और अकबर के भी करने के पीछे एक रीज़न अगर मैं आपको बताऊं तो उन्होंने जोधा, जोधा बेगम से शादी की थी, राइट। जो जोधा थी वो राजपूत थी, तो कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में जो हिंदू थे या जो इंडिया के लोग थे, तो इसलिए शायद उन्होंने इस चीज़ को किया होगा। Despite all these inequalities inherent in Muslim education system, the stream of Muslim education continued to flow in the India in the period of 500 years. तो ऐसा भी नहीं है कि इतनी सारी कमियों के बाद वो Education सिस्टम कुछ था ही नहीं। Its system pass through the hand of religious of many ruler. बहुत सारे शासक आए और उन्होंने शासन किया और इसी सिस्टम को लगाए रखा। The process is inevitably left in credit mark of Indian life, the credit of strengthening the hand of Muhammad Mohammedan culture was rightly to claim in the system of education. The education not helped to Indian Muslim masses in keeping their election intact. Other Muslim countries of Asia and Middle Asia, but such infusing of spite of harmony Hindu convert among the Hindi converts. तो देखिए ऐसा नहीं था कि सिर्फ जो रूलर आए उन्हीं पे इफेक्ट पड़ा, क्योंकि ऐसा तो था नहीं कि एक शासक आया। इंडिया पे तो ऐसा है कि बहुत सारे शासकों ने राज किया, एक आया वो गया, दूसरा आया उसने उसको हराया, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, इस तरीके से। तो जितने भी शासक आए उन्होंने राज किया और उन्होंने अपने कल्चर को बढ़ाया, अपने कल्चर को बढ़ाया, जो मोमडन कल्चर था उसको बढ़ाया, उनकी संस्कृति को बढ़ाया, रीति रिवाज को बढ़ाया। आज भी इंडिया में देखो, अगर मैं बात करूँ ड्रेसिंग की बात करूँ तो हमारी इंडिया में तो सिर्फ साड़ी चलती थी, राइट। लेकिन ये जो सलवार कुर्ता हम लोग पहनते हैं, वो जो आजकल बड़ा शरारा चला हुआ है, you know क्या बोलते हैं, शरारा गरारा बोलते हैं, शरारा सूट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, तो वो सब भी कि, किन की देन है, मुस्लिम जो कम्युनिटी थी उनकी देन है। क्योंकि जो उनकी रानियाँ होती थी, जो उस टाइम पे कल्चर था, वो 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 लोग उनको प्रेफर करते थे। सलवार कुर्तियाँ भी हमारा इंडिया का नहीं था, भारत का नहीं था। ये जो सलवार कुर्ते या सलवार कुर्तियाँ इस तरह की चीज़ें चल रही हैं, ये हमारा भारत का नहीं था। क्योंकि ये सब कहाँ से आया था, ये हमारी कंट्री का था ही नहीं, क्योंकि हमारी कंट्री का तो एक ही परिधान था, या तो वो लहंगा पहनती थी लेडीज़, या तो वो साड़ी बांधती थी। आपने अपने पुराने देवी देवताओं को देखे होंगे, पुरानी मूवीज़ देखी होंगी, रामायण महाभारत के टाइम पे देखा होगा, तो क्यों? क्योंकि वो हमारा इंडिया का कल्चर था। लेकिन जब ये लोग हमारे देश में आए तो हम इन्होंने, इनके कल्चर ने हम पे भी छाप छोड़ी और वो चीज़ें चली तो चलती रह गई। और देखो जिस चीज़ में कंफर्ट हो, अच्छा हो, तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक समझाने का तरीका था जो मैंने आपको समझाया। बात करेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में हम किसकी बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने मॉडर्न इंडियन Education सिस्टम को डील करेंगे, क्योंकि एंशिएंट को इससे पहले वीडियो नंबर सेवन में डिस्कस किया था, एट में हमने मॉडर्न को डिस्कस किया है, और नाइन जो वीडियो आएगी, देखिए हर वीडियो पे एक नंबरिंग की गई है, इसको सीक्वेंस से पढ़ने में आपको हेल्प मिलेगी, तो उसमें हम मॉडर्न Education सिस्टम को डील करेंगे। Thank you so much. Video अच्छी लगती है तो लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में। Thank you.